Hyderabad में जो होटल होते हैं उनको उसमें ना एक अलग ही टेस्ट होता है। उसमें South Indian आप खाइए, उसका ना DOSA का टेस्ट, चटनी का, सांभर का बिल्कुल अलग टेस्ट होता है। वहाँ पे रेस्टोरेंट को ना होटल कहते हैं। होटल भी छोटे छोटे उसमें बहुत अच्छे अच्छे नाम भी होते हैं, श्री लक्ष्मी, बाबा लक्ष्मी, मतलब बहुत सारे, और उनका टेस्ट बिल्कुल अलग है। जैसे मेरे और दो सांभर पहले भी मैंने डाले हुए हैं, उन सांभर का टेस्ट और इनका टेस्ट बिल्कुल अलग होगा, बनाने का तरीका भी अलग होगा, ऐसे ही चटनी का है। आज चलिए वैसे ही बनाते हैं जैसे वहाँ का होटल में। नमस्ते, Neelam's kitchen se मैं नीलम, स्वागत है आपका आपकी चैनल में। चलिए फिर आज की रेसिपी शुरू करते हैं। Dosa का बैटर बनाने के लिए एक गिलास मैंने उड़द की दाल ली है बिना छिक्कल वाली, और तीन गिलास मैंने चावल लिए हैं। इनको मैंने अच्छे से धुल लिया था और फिर धुलने के बाद इस घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। अब ये दाल और चावल दोनों फूल चुके हैं। अब इसको क्या है, इसका पानी हटा के मैं इसको पीस लेती हूँ दोनों को, लेकिन अलग अलग पीसूंगी। इसमें मैंने थोड़ा सा एक चम्मच मेथी दाना भी फुला दिया था साथ में ही। अब देखिए, पहले मैं दाल को पीस लेती हूँ। दाल में ना एकदम पानी मत डालिए, पहले मैंने ऐसे ड्राई ही उसको पीस लिया है, फिर थोड़ा सा पानी ऐड करके और पीस लेती हूँ। ऐसे ही चावल को, चावल का पानी एकदम मत डालिए, थोड़ा थोड़ा डाल के उसको पीस लीजिए। ये मैंने दोनों पीस चुके हैं मेरे। ये देखिए, दाल पहले पीस ली थी, ये चावल अब मैंने दोनों को मिला दिया। मिलाने का क्या, मैं आप चाहे तो चम्मच से या फिर हाथ से अच्छे से मिलाना है, कि ऐसा नहीं कि नीचे दाल बनी रहे ऊपर चावल का पेस्ट, दोनों को अच्छे से मिला के छः सात घंटे के लिए मैं ये रूम टेम्परेचर में रख देती हूँ। ये मैं इमली लेती हूँ, इमली का आप यूज़ ज़रूर कीजिए, अगर हो तो ठीक है, नहीं हो तो फिर नींबू का रस, नहीं तो अगर इमली है तो मस्ट है, क्योंकि South Indian में जो वो रहता है ना फूड, उसमें इमली का बहुत यूज़ करते हैं। इसको भिगो के मैंने रख दिया है। अब मैंने एक कप दाल ली है, दाल को मैं अच्छे से धुल लेती हूँ, इसका पानी अच्छे से निकाल देती हूँ और इसको भी ऐसे ही आधा घंटे के लिए भिगो के रख देती हूँ। अब ये मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं, सब्जियाँ आप अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं, जो भी सब्जी आपको डालनी हो। ये सारी सब्जियों को मैंने छोटा कट करके रख दिया है। अब मैं गैस जलाती हूँ। गैस में मैंने कुकर रख दिया है। कुकर को थोड़ा सा गर्म हो गया तो अब इसमें मैं ऑयल डाल देती हूँ। दो चम्मच मैंने ऑयल डाले हैं। ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा मस्टर्ड सीड आधा चम्मच मैंने डाला है, राई, और आधे चम्मच ही मैंने जीरा डाला है। इन दोनों को मैं भूंज लेती हूँ। ये देखिए ये कड़क चुके हैं। अब इसमें मैं लहसुन और अदरक डाल देती हूँ। आप चाहो तो लहसुन और अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हो, मैं थोड़ा खड़ा खड़ा डालती हूँ। अब इसी में मैं प्याज जो कट करके रखी थी ना, प्याज हरी मिर्च, वो भी डाल दिया है। इसको मैं भून लेती हूँ। इसको ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि और भी सब्जियाँ हैं ना, वो सब्जियों को भी इसमें डालना। जो मैंने सारी सब्जियाँ कट करके रखी थी वो भी डाल दी हैं। तो प्याज मुझे बहुत ब्राउन नहीं करना, हल्का सा भूनना है। प्याज और सब्जियाँ अभी इसको थोड़ी देर में पकने देती हूँ। ये हल्की सी नर्म हो जाएंगी ना, तो क्या होगा कि इसमें हम फिर टमाटर ऐड कर देंगे, तो इसका जो टेस्ट आएगा ना सांभर में, ऐसे नहीं खड़ी खड़ी सब्जियां नहीं रहेंगी बाद में। अब मैंने इसमें टमाटर डाल दिया है।
और टमाटर डाल के इसको थोड़ी देर पकाती हूँ। टमाटर को ऐसे खड़ा नहीं रखना है, ये भी गल जाएगा अब नमक के साथ। तो सारी सब्जियाँ जो थोड़ी बहुत और रह गई हैं उसको भी पक पक जाएँगे। और अब ये मैंने दाल जो आधा घंटे भिगो के रखी थी ना, देखिए फूल चुकी है, इसको मैं इसमें डाल देती हूँ। अब इसको पकाने में ना भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और आराम से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये सब्जियाँ और टमाटर और दाल ये सब मिलके बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसमें मैं पानी ऐड कर देती हूँ। पानी मैं एकदम नहीं बहुत ज़्यादा डालूँगी, अभी मैंने डेढ़ गिलास ही पानी डाला है। ज़्यादा पानी डालने से क्या होता है, बाहर निकलने लगता है। मैंने इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल दी है, जब हम पकाएंगे ना तो वो सब्जियों के साथ फिर हम बाद में पानी डाल देंगे। इसको स्लो फ्लेम करके मैं इसको एक सीटी आने तक पकने देती हूँ। ये मेरी एक सीटी आ चुकी है, उसकी गैस अपने आप ख़त्म हो गई है। अब मैं इसको देखिए खोल के देखा, अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें मैं पानी अब ऐड करूँगी, आपको जितना पतला सांभर करना है ना उस हिसाब से। और ये मैं सांभर मसाला डाल रही हूँ। देखिए इसमें मैंने और कोई मसाले नहीं डाले, बस सांभर मसाला डाला, थोड़ा सा इसमें कश्मीरी मिर्च और लाल मिर्च पाउडर मैंने इसमें डाला है। और थोड़ा सा इसमें गुड़ डालेंगे, गुड़ ज़रूर डालिए, गुड़ से ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा डालना है इसका बैलेंस बनाने के लिए। अब इसको मैं पकने देती हूँ। इसी में मैंने थोड़ा सा जो जूस निकाला था ना उसका इमली का, वो भी ऐड कर दिया है। अब ये देखिए पक रहा है आराम से। और देखिए कलर, इसमें हल्दी हमने ज़्यादा नहीं डाली थी, वही वाला कलर चाहिए ना। अब देखिए हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने ऑयल लिया, ऑयल में ये मिर्च डाल दी, थोड़ा सा ही मस्टर्ड सीड, हींग और जो तड़का जो हम यूज़ करते हैं, और उड़द की दाल ज़रूर डाल दी थोड़ी सी, और कड़ी पत्ता। इनको देखिए अब मुझे तड़के में देखिए डाल दिया मैंने, इसको ढक के रख दिया। ये South Indian वाला सांभर हमारा रेडी हो चुका। अब हम चलिए चटनी बनाते हैं। चटनी बनाने के लिए मैंने ऑयल लिया और थोड़ा सा उसमें जीरा डाल दिया और थोड़ा सा मस्टर्ड सीड डाल दिया। आप ऑप्शनल है, आप नहीं मस्टर्ड सीड स्किप भी कर सकते हैं। और ये मैंने उड़द दाल और चना डाल डाली है इसमें भूनने के लिए, आप ये यूज कर सकते हैं, इसी से इसका टेस्ट आएगा। और ये मैंने दो तीखी वाली मिर्च और चार कश्मीरी मिर्च ली है। आपके पास अगर नहीं है कश्मीरी मिर्च कोई बात नहीं, उसको स्किप भी कर सकते हैं। ये मैं थोड़ी देर इसको भून लेती हूँ। इसी में मैं लहसुन डाल दिया, अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप मत डालिए। अब इसी में मैंने प्याज डाल दिया है। प्याज को मैं थोड़ी देर भूनती हूँ, इसको बहुत ब्राउन नहीं करना, हल्का सा रोस्ट करना है। और फिर इसी के साथ मैं इसमें टमाटर ऐड कर दी हूँ। ये मेरे पास देसी टमाटर थे वो डाल दिए। आप ना इसमें हाइब्रिड वाले जो टमाटर होते हैं ना, कलर वाले, वो वाले आप डालिए, उसमें खट्टापन भी नहीं आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। ये मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया जैसे ये अच्छे से गल जाए। और ये खट्टा ना रहे इसलिए थोड़ा सा चीनी कर वो कर दिए, खट्टा मीठा का जो थोड़ा सा कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा मिल जाए। अब इसको थोड़ी देर ढक के मैं इसको पका लेती हूँ। ये देखिए नरम हो चुके हैं। अब इसको मैं क्या करूँगी कि थोड़ी देर और ऐसे चला के कर दिया। अब ये मैं पक चुकी है। अब इस चटनी को ये पीसने के लिए तैयार है। थोड़ी देर मैंने इसको ठंडा किया और जार में इसको पीस लेती हूँ। एकदम गर्म मत कीजिए क्योंकि कई बार खुलने का भी डर रहता है। इसी में मैं नींबू का रस डाल देती हूँ। आप चाहो तो ये जो इमली का पानी है ना वो भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए ये हमारी चटनी तैयार हो चुकी है। इसको ना DOSA में भी फैलाएंगे और इसको खाने के लिए। तो ये मैंने थोड़ा सा निकाल लिया DOSA में जो वहाँ के जो DOSA होते हैं ना, उसमें चटनी लगी होती है लाल वाली, वो यही चटनी लगा के बनाते हैं। वो थोड़ा सा पानी डाल के पतला कर लिया। अब ऑयल लिया, ऑयल में तड़का की तैयारी करते हैं तो ये थोड़ा सा मस्टर्ड सीड, थोड़ा सा उड़द दाल, ये दो सूखी लाल मिर्च को तोड़ के डाल दिया है मैंने। और इसको थोड़ा सा हींग, एक पिंच हींग और कड़ी पत्ता डाल के ये देखिए मैंने दाल उस चटनी में तड़का लगा दिया है। ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। अब हम बनाते हैं दूसरी चटनी। दूसरी चटनी कौन सी? नारियल की चटनी। नारियल की चटनी के लिए फ्रेश कोकोनट मैंने लिया है। थोड़ा सा इसमें प्याज ज़रूर डालिए, इसका ना टेस्ट अलग आएगा। इसमें दो हरी मिर्च डाल दिए और जो चना की होते हैं ना भुंजे वाले, वो मैंने इसमें डाल दिए और थोड़ा सा नमक और दो ही लहसुन की कलियाँ मैंने डाली हैं इन, और थोड़ा सा इमली डाल दिया है और सबको पीस लिया है। ये देखिए हमारी, अब इसकी तैयारी करते हैं तड़के की। तड़के के लिए वही मस्टर्ड सीड ऑयल में थोड़ा सा हींग और दो लाल मिर्च, इसको अच्छे से कर दिए कड़ी पत्ता डाल के, और ये देखिए तड़का लगा दिए। इसका सिंपल तड़का ही लगाना है और सबको इसको मिला दीजिए जिससे कि ना सब में इसका टेस्ट पहुंच जाए। ये देखिए सिंपल सी है, बहुत जल्दी बन जाती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा था। ये देखिए हमने, मैंने सांभर को निकाल लिया है। ये सांभर और ये लाल चटनी और ये Coconut chutney, बिल्कुल वही वाला टेस्ट आएगा, ट्राई ज़रूर कीजिए। अब मैं क्या करती हूँ, जो स्टफिंग भरनी है ना Paneer की, वो उसकी तैयारी की। तो ऑयल लिया, ऑयल में थोड़ा सा जीरा, ऑयल गर्म होने के बाद तो जीरा कड़क गया तो अब ये छोटा छोटा प्याज और हरी मिर्च इसमें मैंने डाल दी है। मैं इसकी Paneer की जो स्टफिंग बनाऊंगी उसमें ये थोड़े से टमाटर मैंने डाली, आप चाहो तो इसमें शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हो। हल्दी बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा गरम मसाला और धनिया पाउडर, इन सबको मैं डाल के पका लेती हूँ। थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर दिया, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कर दीजिए। और ये मैंने Paneer को ना ग्रेट कर लिया था, आप चाहो तो ऐसे क्यूब भी डाल के या फिर मैश करके भी डाल सकते हो। इन सबको थोड़ी देर मैं ऐसे चला देती हूँ। ये Paneer मसाला हमारा रेडी हो चुका है। अब ये जो हमने डोर बना के रखा था ना बैटर, उसको मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर देती हूँ। देखो फर्मेट हो चुका है काफ़ी, देखिए कितनी बढ़ चुका है ये। अब इसी को मैं पानी ऐड करूँगी, जितना हमें पतला इसका घोल बनाना है ना उस हिसाब से हम पानी डालिए। इसलिए मैं पहले पानी ज़्यादा नहीं डालती हूँ, जिससे कि अगर पतला मोटा किस हिसाब से हमें उसी हिसाब से हम माप कर सकते हैं। और इसको देखिए मैं ऐसे मिला के देख लेती हूँ, चला देती हूँ। नमक भी सब में ऐड हो गया। आप नमक चाहो तो जैसे सर्दियों में तो मत डालिए, जब आप दाल पीस के रखो, लेकिन गर्मियों में आप नमक डाल सकते हो, जिससे कि खमीर का उसका सही बैलेंस बन जाता है। अब ये मैंने देखिए और तवा को पानी डाल के चेक कर लिया है, अच्छे से हो गया, पहुंच दिया। अब ये मैं DOSA का बैटर डालती हूँ इसको। ये जो DOSA का बैटर है ना, बहुत पतला भी नहीं है, बहुत मोटा नहीं है। अगर आपको बहुत पतला बनाना है तो जाली वाला, तो उसमें क्या है थोड़ा पानी ज़्यादा डाल दीजिए, ऊपर से फैला दीजिए तो जाली वाला DOSA बनेगा। ये देखिए ये नॉर्मली इसका वो है। और देखिए ये आराम से इसको मैं सिकने देती हूँ। और जो मैंने ये फैलाने के बाद ना इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। अब ये आप चाहो तो सेजवान चटनी इसमें यूज़ कर सकते हो, या फिर जो अब आज हमने चटनी बनाई ना वो वाली चटनी भी इसमें डाल सकते, या फिर आप एक काम करें ऐसे प्लेन भी फैला सकते, या सॉस लगा के भी डाल सकते, या आप ये पनीर डोसा ना आप, जो अंदर है वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये मैंने प्लेन ही कर दिया है क्योंकि मैं दो तरीके से बताऊंगी आपको। ये देखिए ये मैंने निकाल दिया, ये अपने हिसाब से आप कितना क्रिस्पी खाना है आप उस हिसाब से कर सकते हैं। ये देखिए मेरा डोसा ये वाला। अब हम मैं दूसरा वाला मसाला डोसा पनीर का बताती हूँ कि कैसे बनाएंगे। ये तो हमने स्टफिंग जो बनाई थी उसके हिसाब से बनाई, एक बिना स्टफिंग का भी हम पनीर डोसा बनाएंगे। अब ये मैं इसमें क्या फैलाने के बाद इसमें थोड़ा सा बटर डाल दिया है। अब बटर को इसको थोड़ा सब जगह फैला देती हूँ। अब क्या थोड़ा सा जो मैंने वो चटनी जो बनाई ना ये ज़रूर इसमें लगाइए, ये चटनी बहुत अच्छी लगती है। ये मसाला जो डोसा बनता है ना उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये मैंने चटनी को फैला दिया है। अब ये थोड़ी सी प्याज, थोड़ा सा टमाटर और हरी मिर्च आप चाहो तो मैंने बोला ना शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। ये मैंने प्याज पनीर को ना ऐसे मैश करके डाला है और ये बताया ग्रेट करके भी आप डाल सकते हो, जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे डाल सकते हैं। ये देखिए ये पूरा देखने में कितना अच्छा लग रहा है, एक तो ऐसे लग रहा है जैसे पिज़्ज़ा हम बना रहे हो, बहुत हेल्दी वाला है। इसमें थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है, आप चाहो तो नहीं डालो क्योंकि बटर ऑलरेडी उसमें लगा हुआ है। ये देखिए ये डोसा हमारा बन चुका है, इसको स्टफिंग भी नहीं बनानी पड़ी, आराम से बन भी गया है। ये देखिए ये हमारा पूरा जो होटल में वो मिलता है ना बिल्कुल वैसे ही देखने में भी वैसे ही आ रहा है, और इसका खाने में जो टेस्ट आएगा ना वो तो आप बना के ही बताइए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। जो मैं Hyderabad में मोस्टली हम वीक में ना वहाँ पे खाया करते थे वही वाला टेस्ट इसमें आता है। तो ये लाल टमाटर वाली चटनी है, ये बहुत अच्छी लगती है। और ये मैंने देखिए प्लेन डोसा भी, इसको आप इडली के साथ भी खा सकते हैं। और इसका जो सांभर का टेस्ट है, सांभर का टेस्ट बिल्कुल साउथ इंडियन आएगा। नारियल की चटनी को मैंने सीधे नारियल को ऐसे ही पीस लिया, आप चाहो तो ये जैसे काला काला थोड़ा थोड़ा है ना उसको हटा भी सकते हो। उसके लिए क्या नारियल को छील के फिर बनाइए चटनी, अच्छी देखने में वाइट आएगी बिल्कुल। और ये देखिए इसकी स्टफिंग कितनी अच्छी है, बहुत हेल्दी भी होता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। ये दोनों तरह की है। आप ये रेसिपी ज़रूर बनाइए और कमेंट्स में बताइए आपकी रेसिपी कैसी बनी। और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए।